लिवरपूल इस सीज़न में स्ट्रगल कर रहा है, उसका एक रीज़न तो है कि उनका मिडफील्ड काम नहीं कर रहा है। हम सभी को पता है कि यार एजिंग मिडफील्ड और इंजरीज बहुत ज़्यादा अफेक्ट की है, मगर दूसरा मेन रीज़न है our defence is not as good as we thought. हमको जितना भी लगता है कि डिफेंस की कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर अगर आप स्टेट्स उठा लो, अगर आप ज़्यादा करीब से इसको एनालाइज करो तो ये चीज़ कंफर्म हो चुकी है कि यार अपनी डिफेंसिव यूनिट पहले की तरह परफॉर्म नहीं कर रही है। इवन दो मिडफील्ड प्रॉब्लम है, फिर भी मैं बोल रहा हूँ कि डिफेंसिव यूनिट पहले की तरह परफॉर्म नहीं कर रही है। उसका एक और रीज़न मुझे लगता है कि इंजरीज जो हो रही है सेंटर बैक को, उसकी वजह से एक consistent centre back pairing Liverpool को मिल ही नहीं रही। आप देखो वैन डाइक इंजर्ड हो गया, कभी कभी कोनाटे इंजर्ड हो गया, कभी गोमस और मैटिप को तो इंजरी होती ही रहती है। सो इसलिए एक कंसिस्टेंट जो सेंटर बैक पेयरिंग होनी चाहिए वो हो ही नहीं रही इस सीजन। सो इसीलिए लिवरपूल का डिफेंस उतना अच्छा काम नहीं कर रहा है। सो इसलिए बहुत सारे लिवरपूल फैंस के मन में एक थॉट तो आ ही गया है। Many Liverpool fans are openly saying that Liverpool need a centre back in summer, और मैं अग्री करता हूँ उस ओपिनियन के साथ that we need a centre back. और सेंटर बैक की अगर बात करें तो बहुत सारे ऑप्शन हैं, बहुत सारे फैंसी नेम हैं, जैसे ग्वार्डियोल की बात करते हैं लोग कि ग्वार्डियोल को साइन करें, मगर अगर आप एफएसजी को फॉलो करते हो, अगर आपने लिवरपूल को देखा है कि किस तरह से ट्रांसफर करते हैं, I don't think कि we will sign Gvardiol in near future. Specially इस समर में तो हम नहीं ही कर सकते because RB Leipzig की आस्किंग प्राइस बहुत ज़्यादा है और हम अफोर्ड नहीं कर सकते। सो, इसीलिए इस वीडियो में मैं एक ऐसे सेंटर बैक की बात कर रहा हूँ जिसकी लिवरपूल के साथ अभी अभी लिंक आई है और मेरे हिसाब से ये बहुत ही अच्छा बंदा है और मेरे रडार में तो था ही, बहुत सारे लिवरपूल फैंस के नज़र में था ही ये बंदा। और मैं बात कर रहा हूँ फ्रैंकफर्ट के evan n'dicka की। बहुत सारे लोग उसको evan n'dicka भी बोलते हैं, बहुत सारे लोग ndicka बोलते हैं। सो जिस तरह से आप उसको प्रोनाउंस करो आपको पता चल जाना चाहिए कि भाई फ्रैंकफर्ट के सेंटर बैक की बात कर रहा हूँ जो फ्रेंच इंटरनेशनल है उसकी। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले तो यार एक चीज़ कर दो, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, उस लाल वाले बटन को दबा दो और इस वीडियो को लाइक कर दो। यार मुझे 35 लाइक चाहिए, कुछ भी कर लो, अपने फ्रेंड्स के पास लाइक करा दो, मगर मुझे 35 लाइक्स चाहिए। सो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, और जैसे हर वीडियो में मैं करता हूँ, ले जाता हूँ आपको स्टेट्स पे। सो अगेन मैंने इस बंदे को खेलते हुए देखा है, फ्रैंकफर्ट बहुत अच्छी टीम है, हमने यूरोप में उसको खेलते हुए देखा है और मेरे हिसाब से बहुत अच्छा प्लेयर है। मगर ज़्यादातर आप भले ही आपने लाइव देखा हो, आपको एक बार स्टेट देखना चाहिए और फिर एक ओपिनियन बनाना चाहिए। सो, इसीलिए मैं स्टेट्स पे ज़्यादा बिलीव करता हूँ। तो देखो मैंने क्या किया है इसमें, ऑब्वियसली ओबी तो ndicka तो होगा ही, ओबी तो उसका फर्स्ट नाम है, इवान उसका सेकंड नाम है। सो, इसीलिए यहाँ पे आपको ओबीते नाम दिख रहा होगा, मगर वो इवान नाम से ज़्यादा फेमस है। सो ओबीते evan n'dicka तो है ही, उसको मैंने कंपेयर किया है बुंडेसलीगा के दो बेस्ट डिफेंडर से। और आप सभी को पता होगा कि बुंडेसलीगा की सबसे बढ़िया टीम बायर्न है, भले ही अभी वो सेकंड पे है, मगर अगर टीम की बात करो तो बहुत बढ़िया टीम है। सो डिलिक है और उपकमना को है, सो उन दोनों के साथ मैंने ndicka को कंपेयर किया है। इसी साल के सभी के स्टेट है, बुंडेसलीगा के है, सो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा कि एक अच्छी लीग है एक बुरी लीग है, एक ही लीग में सभी खेल रहे हैं। सो इसीलिए ये कंपैरिजन बहुत ही अच्छा होने वाला है। सो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। देखो नंबर ऑफ मिनट प्लेड मेरे हिसाब से अगर देखो तो डिलिक को निकाल दो तो इन दोनों ने ऑलमोस्ट सिमिलर खेले हैं। इक्कीस सौ है एक की, एक की उन्नीस सौ, मतलब कि दो हज़ार के नज़दीक, सो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और डिलिक के केस में बहुत कम है, आप कह सकते हो कि बीच में वो इंजर्ड हुआ था इसलिए, मगर आगे जाके हम पर 90 पे भी देखेंगे सो कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। पहला स्टेट है बॉल रिकवरी। देखो डिफेंस की बात है, डिफेंडर की बात है, तो हम गोल्स के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं बात करेंगे, चांसेस क्रिएटेड थ्रू बॉल उसके बारे में नहीं बात करेंगे, क्योंकि सेंटर बैक का काम वो नहीं होता। सो अगेन मैं आता हूँ बॉल रिकवरी मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छी है, 153 कंपेयर टू आप डिलिक देखो या फिर उपकमाना को देखो, आ, मेरे हिसाब से गुड इनफ ये है 153, कंसिडरिंग कि फ्रैंकफर्ट अच्छी टीम है मगर बायर्न जितनी अच्छी टीम नहीं है, सो इसीलिए मेरे हिसाब से अच्छी है ये। पोजीशन लॉस्ट में देखो तो ये थोड़ा वरीइंग नंबर है, मगर अगेन अगर आप फ्रैंकफर्ट की टीम में खेल रहे हो, सामने अगर बड़ी टीम है बायर्न है, तो आप पे ज़्यादा प्रेशर होगा, सो इसलिए ज़्यादा पोजीशन लॉस्ट होगा मेरे हिसाब से कंपेयर टू ये दोनों, क्योंकि ये बायर्न में जो डिफेंडर है वो ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे compare to any other Bundesliga team का डिफेंडर। गोल्स तो एक गोल भी किया है बंदे ने, पासिस अटेम्प्टेड देखो तो भी सिमिलर नंबर है यार। आ, मैं यहाँ पे ये चीज़ नोटिस करूँगा कि यार पासिंग एक्यूरेसी थोड़ी कम है। एज अ डिफेंडर आप बहुत ही ज़्यादा रिस्की पास नहीं करते, सो आपके 90 या फिर 91 जैसे डिलिक के है, उपकमानाको ने 90% दिया है, तो वो ज़्यादा होने चाहिए, मगर again 85 is not a bad number.
ये एक अगेन थोड़ी सी वरिंग चीज़ है मेरे लिए, long pass accuracy only forty percent. So यहाँ पे आप कह सकते हो कि हाँ भले ही वो लेफ्ट साइड पे खेलता है, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि वैन डाइक का रिप्लेसमेंट हो सकता है, मगर वैन डाइक की जो यूएसपी है, स्पेशलिटी है कि वो एक क्रॉस बॉल डालता है, लॉन्ग बॉल टुवर्ड्स साला, और बहुत ही एक्यूरेट होता है कि भाई साला के पैर में जाके ही लगती है। सो, यहाँ पे वो ndicka वैसा कर नहीं सकता क्योंकि देखो नंबर बताते हैं कि उसकी एक्यूरेसी उतनी अच्छी नहीं है। अगेन क्रॉसेस अटेम्प्टेड, ये स्टेट मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है एज अ डिफेंडर, क्योंकि सेंटर बैक कहाँ पे ज़्यादा क्रॉस करेंगे, सो इसलिए इसको हम इग्नोर ही करेंगे। ड्यूअल कंसिस्टेंट ये इंपॉर्टेंट नंबर है, 193 बहुत अच्छा नंबर है मेरे हिसाब से। कंपेयर दोनों से करें तो इसमें भी वो थोड़ा पीछे है। टैकल्स मेड ओनली 19 टैकल, ये बहुत कंट्रोवर्शियल है मेरे हिसाब से। जितना मैंने इस बंदे को देखा है ndicka को, वो ज़्यादा टैकल पे जाता नहीं है, और अगर करता है तो वो स्लाइड टैकल यार मतलब रफ टैकलिंग में वो बिलीव नहीं करता, वो लास्ट मिनट पे टैकल करने को जाता है जब ऐसा हो कि भाई कोई ऑप्शन ही नहीं है टैकल के अलावा, तभी वो टैकल करता है। सो, यहाँ पे नंबर भले ही कम है मगर ये मेरे लिए तो एक अच्छा साइन है कि भाई पैनिक नहीं हो जाए, सीधा टैकल पे नहीं जाता। सो, मेरे लिए तो ये अच्छा नंबर है। Again take on success rate बहुत अच्छा 60%, क्योंकि बॉल लेके भी जा सकता है वो आगे अटैक में। फाउल ऑन वो भी आप कह सकते हो कि जो रेंज में है वही है 12 compare to 13 and 15। Foul conceded यहाँ पे उसने थोड़े से ज़्यादा फाउल दे दिए हैं। आप कह सकते हो कि अगेन कंपेयर करो अगर बायर्न के प्लेयर से, तो बायर्न बहुत ही सुपर टीम है यार, बहुत ही लग्जरी के साथ उनके डिफेंडर्स खेलते हैं बुंडेसलीगा में। उनको पता है कि उनके जो अटैक वाले हैं, मतलब कि जो अटैकिंग प्लेयर है, जो मिडफील्डिंग प्लेयर है, मिडफील्डर्स है, वो सुपीरियर है compare to other team. So यहाँ पे क्लियरली आपको दिखेगा कि फाउल उनको कम ही करना पड़ेगा compare to any other player. So यहाँ पे आती है मेन बात, क्योंकि डिफेंड एज अ डिफेंडर हम ऊपर वाले स्टेट को उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देख सकते, पासिंग को, हाँ लॉन्ग पासिंग को, क्रॉसिंग को। अब आती है मेन बात एरियल ड्यूल्स, मतलब कि ये बंदा एयर में बहुत अच्छा है। अगर कोई लॉन्ग बॉल आया, मिट्रोविच जैसा प्लेयर हुआ तो वो संभाल सकता है। सो, ये बहुत अच्छी नंबर 62% कंपेयर करो यहाँ पे तो 57 डिलिक के है, 52 मनाको है। सो, उन दोनों से अच्छा, बहुत ही अच्छा है।
ग्राउंड ड्यूल कंसिस्टेड 78, इठ्ठोतर बार वो गया है ग्राउंड ड्यूल में, और वहाँ पे 42% अच्छी नंबर है मेरे हिसाब से। अगेन क्लियरेंस की बात करो तो यार बहुत ही ज़्यादा क्लियरेंस, दोनों बायर्न डिफेंडर के मिला दो तो भी 119, हाँ मतलब उसके करीब होते। सो क्लियरेंस बहुत अच्छे हैं, इंटरसेप्शन अगेन इन दोनों से बढ़िया है, ब्लॉक्स देखो वो भी बढ़िया है, डिलिक ने 16 किए हैं, इसने 15 किए हैं। क्लीन शीट देखो तो 5 क्लीन शीट है, सो वहाँ पे भी 19-20 का फ़र्क है। गोल कंसीडेड हाँ वो ज़्यादा है, मगर यहाँ पे फिर से मैं बोलना चाहता हूँ कि यार अगर आप बायर्न की टीम में खेल रहे हो और दूसरा प्लेयर अगर फ्रैंकफर्ट जैसे टीम में खेल रहा हो तो ऑब्वियसली गोल ज़्यादा कंसीड फ्रैंकफर्ट वाले ही करेंगे, क्योंकि गोल कंसीडेड एक अकेले बंदे की रीजन रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, पूरे डिफेंसिव यूनिट या फिर पूरे टीम की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। सो इसलिए यहाँ पे आप उसको नहीं कंपेयर कर सकते, मगर फिर भी अगर आप 90 मिनट्स पे जाओ पर 90 मिनट्स तो देखो जो डिफेंसिव स्टेट है मेरे हिसाब से वो डिलिक और उपकमनाको के लेवल पे जा रहा है, और कुछ कुछ एरिया में वो अच्छा है, कुछ कुछ एरिया में उन दोनों से कम है। मगर मेरे हिसाब से अगर आप क्लियरली बात करो तो अभी बुंडेसलीगा में टॉप 2 या top 3 defender, sorry top 2 और टॉप 3 जो भी डिफेंडर होंगे उसमें मैं इस बंदे को गिनता हूँ evan n'dicka को, क्योंकि हाँ डी लीग है मगर उसको इंजरी हुई थी, बहुत सारे मैच वो नहीं खेला है। अगेन डॉर्टमंड के ह्यूमल्स है, डॉर्टमंड में सूल है, सूले है, उन सभी के साथ भी हम कंपेयर कर सकते हैं, मगर बायर्न का एज अ आप कह लो कि रेफरेंस पॉइंट लेना उतना बुरा नहीं होगा। सो, इसीलिए मुझे लगता है कि अगर ये बंदा आपको फ्री में मिल रहा है तो this can be very good partner for Konate. Konate French है, यंग प्लेयर है, ये भी फ्रेंच का बंदा है, यंग है, सो एक पार्टनरशिप यहाँ पे डेवलप हो सकती है। इंजरी रिकॉर्ड उसका उतना बुरा नहीं है, हाँ इंजर्ड हुआ है, मगर जैसे मैटिप इंजर्ड हुआ है या फिर गो, गोमस इंजर्ड होता है, उतना खराब उसका इंजरी रिकॉर्ड नहीं है। मैं तो कहूँगा कि अच्छा रिकॉर्ड है, इवन कोनाटे से अच्छा इंजरी रिकॉर्ड है उसका, मैं ऐसा बोलूँगा। सो, उसीलिए मुझे लगता है कि फ्री में evan n'dicka अगर किसी भी टीम को मिल रहा है, क्योंकि मैनचेस्टर यूनाइटेड इंटरेस्टेड है एज ए मैन, एज मैंने पहले कहा, तो ये बहुत अच्छी साइनिंग हो सकती है, कोई भी क्लब इसको साइन करेगा तो। सो, मेरे हिसाब से लिवरपूल को तो साइन करना चाहिए इस प्लेयर को। आपको क्या लगता है, आपके थॉट्स क्या है, आप प्लीज़ comment में लिखिए अपने थॉट्स। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो और हिट द लाइक बटन अगर आपको इस टाइप का एनालिसिस अच्छा लगा। अगेन आपको रिमाइंड करा देता हूँ, 35 लाख चाहिए मुझे इस वीडियो पे, कुछ भी करा के दिला दो 35 लाख। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर और you never walk alone.